बिहार के उप मुख्य मंत्री बार नगर प्रिशक के 151 वस थापना दिवस पर बार पहुंचे जहां उन्होंने नगर प्रिशक के कही योजनाओं का शिलान न्यास किया। इस अवसर पर मुंगेर लोकसभा सांसर ललन सिंग, ए महसी सहजदियो मुख्य प्रवक्ता नीरज सिंग भी उपस्थित हुए। नगर परिशक के अध्यक्ष राजीव कुमार चुननात तथा कार्यपालक पदाधिकारी जनार्दन प्रसागवर्मा ने पुष्प गुछ देकर उनका स्वागत किया। इस अवसर पर सभी वार्ड पार्शन देवं जन प्रतिन्वीधी उपस्थित थे। नगर परिशत में योजनाव एवं कारेक्रम का उद्धाटन करने के बाद उपमुख्य मंत्री का काफिला बार्ड के डाग बंगला पहुँचा जहां उन्होंने नगर परिशत द्वारा आयोजित कारेक्रम में भाग लिया तथा वहां उपस्थित जनता को संबोधित करने का का काम किया कारेक्रम में स्वागत भाषन बार के स्जी एम सुमित कुमार ने किया तथा उन्होंने शराब बंदी को लेकर उपस्थित सभीवार्ड पार्शद तथा जनता को आजीवन शराब नहीं पीने तथा पीने देने की शपत दिलाई नगर अध्यक्ष राजीव कुमार चुना ने भी जनता को संबोधित करते हुए कहा कि हमें ऐसे एतिहासिक शंग का इंदजार था आज नगर परिशक का 151 वस्थापना दिवस मनाते हुए गर्व का एहसास हो रहा है सभा को संबोधित करते हुए सांसद ललन सिंग ने कहा कि बिहार में विकास का कारे हो रहा है कुछ लोग शराबंदी का विरोध करते हैं लेकिन शराबंदी के बहुत सारे फायदे देखने को मिल रही है उन्होंने कहा कि लोग यहारोप लगाते हैं कि शराब बंदी से राजस्व की हानी हो रही है लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है शराब में खर्च होने वाला पैसा अब परिवार के उपर खर्च किया जा रहा है इसलिए टाक्स के रूप में सरकार के पास फिर भी राजस्व आ जाती है अंत में उप मुख्य मंत्री तार किशोर प्रसाद ने जनता को संबोधित किया उन्होंने कहा कि नगर परिशक के 151 बस थापना दिवस के साक्षी बनने के लिए हम यहां उपस्थित हुए है यह है थिहासिक एवं गौरव शालिक्षन है हम कामना करते हैं फिकी बार नगर परिशर नगर ये विकास एवं उन्होंने के शिक्र में आगे बढ़ता रहे बार हमारे मुख्य मंत्री मेतीश कुमार की कर्म भूमी रही है इसलिए वे हमीशा बार के विकास के लिए सकारात्मक सोच रखते हैं इस अवसर पर बार के धाजपा जिला अध्यक्ष डॉक्टर सिया राम सिंग, जक्तिल के युवा नेता संजय यादव, जक्तिल के वरिष्ट नेता शंभू नारायन सिंग सहित कई जनवरी प्रतिनिधी एवं गण मानने लोग उपस्थी थे जब जो होने ले वसका में सहर दिया और जब जाएब कर दोगे लिवा इस अवारी मूल था है